बिल्कुल ठेले वाले जैसे chowmein हम घर पर भी बना सकते हैं। अगर परफेक्ट recipe हमें पता होना तो बहुत आसान तरीके से हम इसे बना सकते हैं। तो आज मैं यही recipe लेकर आई हूँ, बहुत ही टेस्टी और मज़ेदार। chowmein छोटे हो या बड़े हो, हर किसी को पसंद आता है। तो चलिए परफेक्ट recipe आज देख लेते हैं कैसे बनाया जाता है ठेले के ऊपर। तो यहाँ पे मैंने लिया है इसे बनाने के लिए एक पतीला और इसमें डाल दिया है एक लीटर पानी। अब इसमें हल्का सा बॉयल आने लगा है। इस स्टेज में हम इसमें डाल देते हैं एक टेबलस्पून ऑयल और इसके बाद में नमक। अब ये जब तक इसमें अच्छे से उबाल आता है तब तक मैं आपको दिखा दूँ मैंने किस तरह के ये noodles लिए हैं जो मार्केट में बहुत ही इजी अवेलेबल होते हैं। तो मैंने दो पैक का यहाँ पे यूज़ किया है। तो इधर पानी में अच्छे से उबाल आ चुका है। अब इसमें डाल देते हैं noodles. तो हमें सिर्फ चार मिनट इसे बॉईल करना है, ज़्यादा देर तक हमें बिल्कुल भी इसे पकाना नहीं है। ओवर कुक हो जाएंगे तो ये ख़राब हो जाएगा और कम भी पकेंगे तो भी ये recipe अच्छी नहीं बनेगी, ये बात ध्यान में रखें। तो इसे अब फुल गैस पे हमें सिर्फ तीन से चार मिनट तक पकाना है। तो आप देख सकते हो बहुत अच्छे से ये बॉईल हो चुके हैं। मैं आपको उठा के दिखा दूँ, इस तरह से होने चाहिए। तो अब हमें गैस की फ्लेम को करना है बंद और इसे निकाल लेना है। एक स्ट्रेनर का यूज़ कर लेते हैं, इसके अंदर इसे निकाल लेते हैं। तो यहाँ पे मैंने इसका गर्म पानी निकाल दिया है। इसके तुरंत बाद हमें इसमें डाल देना है ठंडा पानी, ताकि ये इसका जो पकने का प्रोसेस है वो तुरंत थम जाए, नहीं तो ये ओवर कुक हो जाएगा और आपका जो recipe है बिगड़ सकता है। तो यहाँ पे दो से तीन बार मैंने इसे इसी तरह से एकदम ठंडे पानी से धो लिया है और छलनी के ऊपर इसे छान कर लिया है और एक थाली में निकाल लिया है। एक बड़े वाले थाली में इसे निकाले और थोड़ा सा हल्का सा इसे फैला के रख दे। अभी एकदम ठंडे हो चुके हैं, फिर भी इसे अच्छे से फैला के रखें ताकि ये बिल्कुल भी चिपके नहीं। तो अब इसी स्टेज में आप उसे ऑयल भी लगा सकते हो। तो बाकी तैयारी जो है वो मैंने सारी कर ली है, सारी सब्जियां मेरी कट हो चुकी है। अब चलते हैं इसे बनाने के प्रोसेस में। तो कढ़ाई में मैंने तीन से चार चम्मच ऑयल डाल दिया है। इसके बाद में बारीक कटा लहसुन इसमें डाल दिया है, अदरक की पेस्ट डाल दी है, अब बारीक कटा प्याज और हरी मिर्च डाल दी है। इसे एकदम हाई फ्लेम पे ही हमें पकाना है। कोई भी चाइनीज़ डिश होती है ना, उसे हाई फ्लेम पे ही बनाई जाती है। तो अब फटाफट ये सारी प्रोसेस हमें करनी है, इसलिए सारी तैयारी पहले से ही करके रखें। तो अब ये हल्का सा हमें सौते होने देना है, ज़्यादा इसे फ्राई नहीं करना है कलर चेंज होने तक। तो आप देख सकते हो हल्का सा ही मैंने फ्राई कर लिया है। अब डाल देते हैं सब्जियाँ। तो एक के बाद एक सारी सब्जियाँ इसके अंदर हम डाल देते हैं। आप अपने पसंदीदा सब्जियाँ इसमें ऐड कर सकते हैं। तो मैंने गाजर, शिमला मिर्च और पत्ता गोभी इसमें डाल दी है। थोड़ा सा टमाटर भी डाल दिया है। और इन सारी चीज़ों को अभी हमें हाई फ्लेम पे ही दो मिनट इसे पकाना है। इसे ओवर कुक बिल्कुल भी ना करें। थोड़ा सा कच्चापन यानी कि करारापन इसमें बचना चाहिए, इतनी देर ही इसे पकाना है। अब इसके बाद में इसमें डाल देते हैं सबसे पहले नमक टेस्ट के अनुसार। पहले भी हमने noodles में नमक डाल दिया था तो उसका याद रखें और इसके अनुसार ही बाद में नमक डाल दें। अब डाल देते हैं, सबसे पहले हम डाल देते हैं चिली सॉस, थोड़ा सा, थोड़ा सा विनेगर, थोड़ा सा सोया सॉस। ये सारी चीज़ें आप अपने हिसाब से कम ज़्यादा कर सकते हैं। अब डाल देते हैं टोमेटो सॉस और इन सारी चीज़ों को हम मिक्स कर लेते हैं। तो इस स्टेज में आप एक बात ध्यान रखें कि ये सारे सॉसेस अगर आपको खट्टे पसंद है तो ज़्यादा भी डाल सकते हो, खट्टास पसंद है तो। अगर कम पसंद है तो थोड़ा सा कम भी डाल सकते हो। थोड़ी सी रेड चिली पाउडर मैंने डाल दी है। अब डाल देते हैं इसमें काली मिर्च पाउडर। एक टीस्पून काली मिर्च पाउडर का मैंने यहाँ पे यूज़ किया है। आप अपने टेस्ट के अनुसार लाल मिर्च पाउडर यूज़ कर सकते हो, कम या ज़्यादा। इसी स्टेज में अजीनोमोटो भी डाला जाता है जिससे टेस्ट बहुत ही बढ़िया आ जाता है। लेकिन मैं इसे स्किप कर रही हूँ क्योंकि ये मैं स्पेशली बच्चों के लिए बना रही हूँ, इसलिए मैंने पूरे तीखा भी कम डाला है और अजीनोमोटो खाने में बहुत ही ज़्यादा डेंजर होता है, इसलिए मैंने यहाँ पे इसे स्किप किया है। अगर आप डालना चाहते हो तो थोड़ा सा अजीनोमोटो इसमें डाल दें, टेस्ट बहुत ही परफेक्ट मार्केट स्टाइल आ जाएगी। तो इसे अच्छे से कर देते हैं मिक्स। आप देख सकते हो बहुत ही बढ़िया एकदम खुला खुला ये chowmein हमारा बनके रेडी है। अच्छे से इसे मिक्स करें, हर तरफ से मसाला लगना चाहिए, इस तरह से इसे मिक्स करें। तो ये recipe एकदम परफेक्ट है, जैसे ठेले वाले बनाते हैं ना, बिल्कुल उसी तरह से मैंने बनाया है। आपने एक बार इस recipe को ट्राई किया ना तो यकीन मानिएगा बाहर का जो chowmein मिलता है ना, noodles मिलते हैं ना, तो वो खाना आप भूल जाएंगे, इतना टेस्टी बन के रेडी हो जाता है। मैं हमेशा इस recipe को बनाती हूँ, सिर्फ अजीनोमोटो को मैं डालती नहीं हूँ क्योंकि वो हेल्थ के लिए अच्छा नहीं होता। तो इसे मैंने अच्छे से मिक्स कर लिया है। अब हमें इसे करना है सर्व। तो एक बार आप इसे ज़रूर ट्राई करें और ट्राई होने के बाद मुझे comment box में ज़रूर कमेंट करें कि ये recipe आपको कैसी लगी। अगर ये recipe आपको अच्छी लगी तो लाइक, कमेंट और शेयर करना ना भूलें। तो इसे अच्छे से गर्म होने दें ताकि इसका टेस्ट बहुत ही बढ़िया आ जाए और गर्मा-गर्म एक प्लेट में इसे सर्व कर लें। बहुत ही टेस्टी, यम्मी, बिल्कुल ठेले वाले जैसा ये chowmein हमारा बनके रेडी है। तो ये recipe आपको कैसी लगी comment box में ज़रूर कमेंट करें और अभी तक मेरे चैनल को आपने सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर दे। यह वीडियो जितना हो सके अपने फ्रेंड्स के साथ में शेयर ज़रूर करें। तो मिलते हैं ऐसी ही रेसिपीज़ के साथ में नेक्स्ट वीडियो में।